सुनाओ Adani total gas लिमिटेड, आप देखिए अच्छी खबर और बढ़िया मूव हमें देखने को मिला है। अब देखेंगे तो यहाँ पर सुबह सुबह ही यहाँ पर खबर आने से पहले, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन था उससे पहले ही यहाँ पर अपर सर्किट यहाँ पर हिट कर गया था। उसके बाद जैसे ही बोलना स्टार्ट किया दस बजकर तीस मिनट पर यहाँ पर वॉलेटिलिटी काफ़ी बढ़ गई, जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा करेक्शन भी देखने को मिला, हायर साइड से प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली। और अगर आप देखें तो यहाँ पर जो इनकी पेरेंट कंपनी अदानी एंटरप्राइजेस, वो भी आठ परसेंट से सीधे दो परसेंट तीन परसेंट रह गया था यहाँ पर स्टॉक। तो ऐसे में वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी। जैसे ही पूरी बात खत्म हुई यहाँ पर दोबारा यहाँ पर जो है एक्शन देखने को मिला है। तो ऐसे में कहाँ पर अब एटीजीएल का जाना हो रहा है ये ज़रा देखते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो भी बातें थी वो ऑलरेडी मैं आपके सामने डिस्कस कर चुका हूँ। और आज अडानी एंटरप्राइजेस की क्लोजिंग देखिए तीन हज़ार के ऊपर हमें देखने को मिला है। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि ये हायर साइड क्लोजिंग क्यों नहीं देखने को मिली, ये मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर क्या हुआ क्या है। अडानी विलमार भी देखिए आज चार परसेंट ऊपर है, अडानी ग्रीन एनर्जी तेरह परसेंट ऊपर था, छह परसेंट के आसपास की क्लोजिंग देखने को मिली है। ये क्लोजिंग इसलिए देखने को मिली है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का यहां पर कहना था कि यहां पर हम clean chit की डिमांड कर रहे थे। पहले लोग समझ नहीं पाए, जब ये स्टॉक डबल हुए तो वो क्यों हुए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये कहना था हिंडनबर्ग की रिपोर्ट का कोई मान्य नहीं है, पहली बात। तो उस वक्त यहां पर स्टॉक्स जो है वो डबल हो गए थे। Adani total gas 530 से सीधा 1200 1250 के आसपास लगाकर अडानी ग्रीन एनर्जी हजार रुपए से बढ़कर 1600 हो गया, अडानी एंटरप्राइजेस बढ़ गया, ये सभी स्टॉक बढ़ते हुए नजर आए। ठीक है, आज क्या हुआ, पहले हम ये नहीं समझ पाए कि यहां पर सुप्रीम कोर्ट कह क्या रहे हैं। आज उनका इस पर यही कहना था कि भाई साहब हम तो ऑलरेडी कह चुके हैं कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर कोई भी यहां पर जो है कोई एलिगेशन हम मानेंगे ही नहीं, हम बहुत पहले ही कह चुके हैं। इसकी वजह से कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग आई है। तो यहां पर ऑलरेडी ये खबर से तेजी ऑलरेडी हो चुकी थी, तो कहीं ना कहीं यहां पर इसी वजह से प्रॉफिट बुकिंग आई थी ऊपरी लेवल से। तो जो लोग होल्ड करे थे ये सुनने के लिए कि भैया हिंडनबर्ग से बिल्कुल clean chit मिल गई, clean chit तो बहुत पहले मिल गई थी सुप्रीम कोर्ट से इस बात पर, इस बात पर, सो that वो कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुक करते हुए नजर आए और वो यहां पर हायर साइड से निकल गए, नए लोग अब एंटर कर चुके हैं। लेकिन Adani total gas में एक और बात हुई है, Shigan क्वांटम लिमिटेड इसके साथ यहां पर MOU साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ यूनिट यहां पर जो है साइन किया गया है। और ये क्यों किया गया है ये अगर आप देखेंगे तो यहां पर समझ में आया कि Shigan क्वांटम टेक्नोलॉजीज लिमिटेड ये यहां पर पार्टनरशिप कर रहे हैं, किस लिए, क्योंकि रेट्रोफिटिंग जो इंटरनल कंबशन इंजन्स के लिए है उसका अल्टरनेटिव ढूंढ रहे थे, यानी कि सीएनजी गैस हुई, लिक्विफाइड यानी कि एलएनजी हुई, इन सभी का जो फिटिंग का, रेट्रो फिटिंग के काम का जो है उसके ऊपर यहाँ पर फोकस कर रहे हैं, जो कि ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल्स और माइनिंग एप्लीकेशंस में यूज होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर टारगेट करेंगे इस चीज को ये दोनों मिलकर। तो कुल मिलाकर डीकार्बोनाइजेशन के ऊपर यहाँ पर जो है कोलैबोरेट किया गया है। इसके साथ साथ Adani total gas का Flipkart के साथ यहाँ पर MOU साइन हुआ था, ताकि सप्लाई चेन को डीकार्बोनाइजेशन से यहाँ पर जो है किया जाए। यानी कि जिस तरीके से व्हीकल्स हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल में कन्वर्ट करना या हाइड्रोजन व्हीकल में कन्वर्ट करना, क्योंकि Adani total gas अब हाइड्रोजन में भी है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा इस बात पर। आगे का जो सिनेरियो है, जिस हिसाब से यहाँ पर बात चल रही है उस हिसाब से बेहतर नजर आ रहा है। ये एक दो दिन वाली बात नहीं है, ये काफी टाइम लगेगा, यानी कि एक साल आप मान के चलिए आपको चेंजेस देखेंगे इंडिया के व्हीकल में, इंडिया के यहाँ पर ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टाइजेशन के अंदर बहुत सारे यहाँ पर चेंजेस दिखेंगे। ईवी और हाइड्रोजन व्हीकल्स पर हम शिफ्ट हो रहे हैं, तो ये ध्यान रखिए अभी के लिए नहीं लेकिन लंबे समय के लिए यहाँ पर सोचिए Adani total gas जब यहाँ पर हाइड्रोजन व्हीकल्स बढ़ेंगे, जब ईवी के लिए यहाँ पर जो है साइन कर लिया गया है, सत्तर हजार यहाँ पर जो है जो स्टेशन है वो लगाने हैं, तो क्या प्रॉब्लम है लॉन्ग टर्म के लिए। और जैसा कि मुझे भी नहीं पता था कि आज की डेट में यहाँ पर हियरिंग होनी है, काफ़ी लोगों को पता था, लेकिन आप बता रहे थे कमेंट में, आप बता रहे थे कि यहाँ पर जो है कल सुनवाई है और यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट सुनवाई है, तो यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट जोन तो आज था ही इस हिसाब से। और काफ़ी दिनों से कल हम हमारी बात हुई थी कि यहाँ से या तो वेट कर रहा है, ये कंसोलिडेशन कर रहा है, या तो हायर साइड जाने के लिए, या फिर यहाँ पर जो है एक गिरावट आने के लिए। तो गिरावट तो हुई नहीं, आज जो भी हुआ है वो सब कुछ फेवर में आया है। आपने ऑलरेडी बात सुन ली होगी, दोबारा बताने की जरूरत है नहीं। गवर्नमेंट यहाँ पर अब क्या करेगी, गवर्नमेंट यहाँ पर ये करेगी कि भैया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये सारी बातें आ चुकी है, अब गवर्नमेंट यहाँ पर जो है स्टेप लेने जाएगी कहीं ना कहीं हिंडनबर्ग के ऊपर। हिंडनबर्ग के ऊपर यहाँ पर क्रॉस यहाँ पर काम चलेगा और वहां पर देखा जाए। इसके साथ साथ शॉर्ट सेलर्स कौन थे ये भी निकालने के लिए बोल दिया गया है। तो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और आपको क्या चाहिए, कुल मिलाकर clean chit मिल गई है। चौबीस चौबीस जो क्वेश्चंस थे उनमें से 22 के आंसर आ चुके हैं, दो के आंसर रह गए हैं। दो के आंसर आपको तीन महीने के अंदर, थ्री मंथ के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। यानी कंप्लीट clean chit आपको जो है तीन महीने बाद, यानी कि अप्रैल तक आपको देखने को मिल जाएगी इस कंपनी के अंदर, इस ग्रुप के अंदर। बाकी स्टॉक जो है ना वो तीन महीने तक आते आते कहीं ना कहीं ये 2000 का कहीं ना कहीं हो जाना चाहिए Adani total gas जहां तक है। और मैं अगर अब बात बताऊं आपको, आप बता रहे थे आज की हायर साइड आप फंसे हुए हैं, आपने 1200 पर ले रखा है ATGL, क्या आपको होल्ड करना चाहिए। देखिए अब क्या है कि पिछली बार क्या हुआ था, जब सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बोला था कि भैया हम अडानी अडानी हिंडनबर्ग केस का केस के ऊपर हटा जो हिंडनबर्ग है उसके बातों को हम तवज्जो नहीं देंगे। पहली बात उधर ही समझ जानी चाहिए, स्टॉक डबल हो गए। स्टॉक डबल होना कब स्टार्ट हुए थे, तेजी कब स्टार्ट हुई थी? दो दिन बाद, सेकेंड डे आप कह सकते हैं तब तेजी बनना स्टार्ट हुई। फर्स्ट डे नहीं, पहले दिन किसी ने नहीं समझा, दूसरे या तीसरे दिन से यहाँ पर तेजी बनना स्टार्ट हुई थी अडानी ग्रुप के अंदर, अगर आपको याद हो। वैसा ही सिनेरियो कहीं ना कहीं इस बार भी देखने को मिलेगा। कल बहुत इंपॉर्टेंट डे है अडानी ग्रुप के अंदर। अगर ये हायर साइड क्लोजिंग दे जाते हैं स्टॉक्स, तो आप ये मान के चलिए कि 1500 जो हम बात कर रहे थे कि 1500 के लिए दरवाजे अभी भी ओपन है, ये स्टॉक कहीं ना कहीं 1500 पर ही जाकर रुकेगा। अभी भी जो एक ओपन है, जो प्राइस है वो अभी भी ओपन है, तो डरिएगा मत। थोड़ा सा तो यहाँ पर डर रहेगा क्योंकि प्राइस काफी ऊपर का है और यहाँ पर जो है वजिंगनेस रहेगी, वॉलेटिलिटी काफी रहेगी, लेकिन फिर भी डर के आगे जीत है। अगर आप होल्ड कर रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए तो ज्यादा सोचिए मत, यहाँ पर लंबे वक्त के लिए होल्ड करिए, क्योंकि जो दिक्कतें थी वो ज्यादा से ज्यादा 90% अब सॉल्व हो चुकी है, तो अब कुछ ज्यादा बचा ही नहीं है, बचा नहीं है। तो यहाँ पर इस बात पर फोकस करिए कि कुछ बचा नहीं है। अब जो बात आ जाती है वो आ जाती है इस पी रेशियो पर, क्योंकि हमें फंडामेंटल कब तक हम पीछे रहेंगे, फंडामेंटल भी अच्छा होना पड़ेगा। अच्छा, इस वक्त आप पी रेशियो मत देखिए, इस वक्त आप पी रेशियो मत देखिए, ये कहीं ना कहीं गलत यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि पहले का क्या था, पहले का सिनेरियो यही था कि हायर साइड पी रेशियो से स्टॉक सस्टेन कर रहे थे। इस वक्त भी कहीं ना कहीं वही होगा, धीरे धीरे तेजी बनेगी, लेकिन एक्चुअल में ये जाएंगे हायर साइड, जाएंगे हायर साइड, लेकिन फिर भी बी कॉशियस। अगर वापस हजार रुपए टूटता है, अगर वापस नौ सौ छियानवे रुपए के नीचे आता है, तो फिर वो पॉजिटिविटी नहीं रहेगी स्टॉक्स के अंदर, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और देखिए अब इंतजार है क्वार्टरली नंबर्स का। यहाँ पर जो आठ क्वार्टर से नेट सेल जो है डब्बा थी, एक इनलाइन नंबर्स आ रहे थे नेट सेल्स के अंदर, उसका अब यहाँ पर जो है ना अब ये शुरुआत हो जाएगी, क्योंकि आप जा चुके हैं हाइड्रोजन के अंदर, आप जा चुके हैं ईवी के अंदर, आप जा आप ऑलरेडी हैं गैसेस के अंदर। गैस आप यहाँ पर जो है ना देते हैं पाइपलाइन के थ्रू, तो आप ध्यान रखिएगा आप काफ़ी चीज़ों के अंदर बढ़ चुके हैं, सो that कहीं ना कहीं ग्रोथ आना चाहिए। और अगर यहाँ पर नेट सेल इंक्रीज होती है और प्रॉफिट इंक्रीज होता है, सो डेफिनेटली आपको जो यहाँ पर कंफर्ट नहीं मिल रहा है, यहाँ पर जो है जो आपका जो एक वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं है, वो कहीं ना कहीं आपको वैल्यूएशन कंफर्ट मिलने लगेगा। तो अब इस पर फोकस करिए, इस पर फोकस करिए, यही अब यहाँ पर सब कुछ है। और अगर ये यहाँ पर डेफिनेटली अगर इंक्रीज होते हैं तो फिर ध्यान रखिएगा ये स्टॉक रुकेगा नहीं। जो 4000 की आप बात करें, धीरे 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 कर कर ये 4000 भी पहुंच जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। और एक और बात यहाँ पर जो है पांच क्वार्टर में सबसे बढ़िया क्वार्टर निकला आपका Q2, तो Q2 से कहीं ना कहीं आसार मिल चुके हैं कि अब कहीं ना कहीं प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होने वाली है। तो इस पर ध्यान रखिए, इस पर ध्यान रखिए, बस थोड़ा सा यहाँ पर कॉशियस रह के करना है। लेकिन यहां पर अगर आप टिके रहे, ठीक है, गिरावट को आप अपना भाई मानिए। यहाँ पर लंबे जो एक एक चार्ट उठा के देखेंगे एटीजीएल का, तो जब 2020 से तेजी बनना स्टार्ट हुई थी, बीच बीच में 40-40 30-30% का करेक्शन यहाँ पर हमें देखने को मिला था। ऐसी बात नहीं है कि लगातार दौड़ गया था स्टॉक, 1500 गया, 1500 से फिर 700 रह गया, फिर सीधे यहाँ पर जो है आपको 2100 2200 की लेवल दिखाई, फिर जो है 1500 आया, फिर ऊपर हायर साइड गया। तो ऐसे सिनेरियोज आपको, बड़े-बड़े सिनेरियोज आपको देखने को मिले हैं, बीच-बीच में बड़ी-बड़ी गिरावट, बड़े-बड़े मौके आपको देखने को मिले हैं एटीजीएल के अंदर, अडानी ग्रीन के अंदर। तो थोड़ा तो यहाँ पर रिस्क रहेगा, क्योंकि हम हैं भैया, क्योंकि फंडामेंटली अगर आप देखेंगे फंडामेंटली काफ़ी वैल्यूएशन हाई है, तो ये एक रिस्क फैक्टर रहेगा। लेकिन अगर आप इसको स्ट्रांगली जो पिछली बार 2020 में आपने किया, अगर आप इस वक्त भी अगर आप करते हैं तो कहीं ना कहीं अगर गिरावट भी आती है तो एक टाइम आए कि वो रिकवर करके आपको प्रॉफिट भी देने लगेगा। तो इस पर भी ध्यान रखिए, थोड़ा तो रिस्क लेना ही पड़ेगा, ये तो बात है। तो ये ऐसा नहीं है कि सब कुछ सही हो गया, अब मामला सब कुछ सही हो गया, हम हायर साइड जाएंगे, बट एक रिस्क फैक्टर भी रखिएगा, कहीं ना कहीं एक डिप आती रहेगी बीच-बीच में भी। तो मेरे ख्याल से अब आपकी जो टेंशन है वो खत्म हो गई होगी। अगर आप होल्ड कर रहे हैं तो वो एक ऐसा स्टॉक आप होल्ड कर रहे हैं जिसके ऊपर कोई भी दिक्कत नहीं है, बस यही आप बात है। अब बात आ जाती है कि मार्केट इसको कैसे लेगा, कल हमें ये बात समझ में आ जाएगी। अगर ये हायर साइड जाता है तो ये कहीं ना कहीं अपने जो हाई है, 52 वीक हाई है, उधर तक जाने की कोशिश करे, और अगर उसको हायर साइड तोड़ता है तो यहाँ पर 1400 से 1500 की जो लेवल की हम बात कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं आ जाने चाहिए, कहीं ना कहीं आपके सामने दिख जाएंगे। ये यहाँ पर है एटीजीएल के अंदर। तो मेरे ख्याल से रिस्क है, रिस्क को कैसे मैनेज करना है ये आपको पता होना चाहिए अगर आपको अच्छा लगता है एटीजीएल, क्योंकि फंडामेंटल तो कुछ समझ में आ नहीं रहे हैं, फंडामेंटल समझ में नहीं आएगा। हमारे सामने एक पहला ग्रुप है, पहली कंपनियां हैं जो इतने हायर साइड पी रेशियोज पर वर्क कर रही हैं, ये आप बात समझिए। और ये पहली बात है। अगर कोई और कंपनी आई जिसका विजन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुआ लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी धीरे धीरे इंक्रीज हो रही है, तो भी वो सस्टेन करेगा हायर साइड। अब ये शुरुआत हो चुकी है अडानी ग्रुप के साथ साथ बाकी स्टॉक्स भी आते हैं, बाकी स्टॉक्स का भी कुछ ऐसा ही कंपनी का प्लान रहता है तो वो स्टॉक्स भी चमकते हुए नजर आएंगे। सो that इस पर ध्यान रखिएगा। तो जो हम लगातार बात कर रहे थे वो बहुत ही बढ़िया तरीके से बात करी, और जिस तरीके से एक जगह रुका हुआ था वहां से कुछ ना कुछ तो होना था, या तो ये डाउन साइड जाना था या फिर यहाँ पर अप साइड जाना था। डाउन साइड रेस्ट्रिक्शन थी क्योंकि दो बार रिकवर हो चुका है, 920 के अराउंड जाकर ये स्टॉक वापस रिकवर होता है। जिस तरीके से रिकवर होता था, हो रहा था उस तरीके से लग रहा था कि पता नहीं इस जगह पर जाकर जो एक हज़ार रुपए के आसपास जाकर वहां पर रुक रहा है बार बार, कहीं ना कहीं कुछ बड़ा होना है, वो बड़ा आपके सामने हो चुका है। कल अगर ध्यान रखिएगा, कल शायद आपको 1200 के लेवल आपको दे, देखने को मिल जाए, तो इस पर ध्यान दीजिए। हो सकता है इस हफ्ते आपको जो है ये 52 वीक हाई तोड़ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, तो इस पर ध्यान रखिएगा। देखते हैं मार्केट इसको कैसे लेता है, क्या मार्केट इन बातों को सीरियसली ले रहा है या फिर मार्केट कुछ और सोच रहा है। अगर कुछ और सोच रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, तो फिर ये कहीं ना कहीं स्टॉक जो हज़ार का लेवल है वो तोड़ देगा। तो इस हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बनाइए, क्या करना है क्या नहीं करना है। बाकी मामला तो सुधर गया है भाई साहब, यहाँ पर कहीं ना कहीं हायर साइड ही जाना चाहिए। अडानी एंटरप्राइजेस की जहाँ तक बात है, अडानी एंटरप्राइजेस आप अगर आपने देखा होगा तो पहले जो पैसे फंड रेज कर रहे थे जिस प्राइस पर बत्तीस सौ के अराउंड अडानी एंटरप्राइजेस उस जगह पर पहुंच गया था और वहां से प्रॉफिट बुकिंग आई है अडानी एंटरप्राइजेस। तो अडानी एंटरप्राइजेस तो फुल्ली रिकवर हो गया है, बट एटीजीएल सबसे पीछे है, तो शायद इसके अंदर तेजी बन जाए, तो ये पॉसिबिलिटी है। चांसेस कितने हैं इधर उधर के रिस्क रिवॉर्ड के, साठ चालीस, ये ध्यान रखिए। रिस्क है, ये नहीं मानना कि रिस्क नहीं है, रिस्क है भाई साहब। हो सकता है पहले जैसा हुआ वैसा इस बार ना हो, ठीक है, आप कुछ और सोच रहे हैं वैसा ना हो, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं तो आपको डरना नहीं चाहिए। और मैंने तो ऑलरेडी आपसे कह दिया कि डिप मिलेंगी बड़ी बड़ी, तो आपके अंदर एवरेज करने की क्षमता भी होना चाहिए। बस इस बात पर ध्यान रखिए, अगर बड़ी डिप मिलती है स्टॉक्स के अंदर तो डिप को बाय करने की भी क्षमता होनी चाहिए। एक बार आपके जो ब्रोकर हो, एडवाइज़र हो, उनसे भी सलाह ले लीजिए। मेरे हिसाब से 996 बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर दोबारा टूटेगा ये तो फिर यहाँ पर जो है बियरिश जोन में हम आ जाएंगे वापस, लेकिन जब तक इसके ऊपर हैं तब तक यहाँ पर जो है बुलिश रहिएगा। मेरे ख्याल से यही कहना है। यहाँ पर आप थोड़ी सी स्टडी और कर लीजिए। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।